स्वतंतरता दिवस के पूर्व संधिया पर भारती जनता पार्टी 36 गड़ के प्रदेश प्रवक्ता केश चोहान ने ग्रेनेस ये नियू से खास चर्चा करते हुए आजादी के महत्व और स्वतंतरता दिवस के विश्तृत जानकारी कुछ इस प्रकार से दी आए देखते है भाच्पा के प्रदेश प्रवक्ता केश चोहान से हुई बादचीत के खास अंच नवश्का दुशकों सबसे पहले सभी शहर वासियों को आजादी के 76 वी वर्षगाट के धेरो बधाईयां शुबकामना है आज हमारे बीच में केश चोहान सर है एक कुशल वैक्तित्व के धनी, एक कुशल राजनेती गे और अपनी एक अली के छपी रखने वाले केश चोहान हमारे से आप चर्चा करेंगे कि आजादी हमें किस तरह मिली और किसका इसमें ज़्यादा युगदान रहा सबसे पहले हम उनका स्वागत करते हैं तो सर सबसे पहले आपका हमारे स्टूडियो में आजादी की फ्लक्ष पर जच्टन में स्वागत है तो मैं जानना चाहूंगी पूरे 200 साल गुलामी की जंजीरों में जकडा रहा 200 साल काफी लंबा पेड़ होता है कितने ही लोगों ने अपने जान की कुरवानिया दी तब जाकर हमें आजादी मिली आजादी मिलने में इतनी देर क्यों क्यों लगी 200 साल तो सिर्फ अंग्रेजों ने उसके पहले भाईयों ने फिर और भी बहुत बहुत जादा हमारे को गुलाम बना के रखा और इसको आजादी मिलने में इतना समय क्यों लग गया तो यही कोशन महात्मा गांदी जी से पूछा गया था कि आपको आजादी दिलाने में इतना समय क्यों लग गया तो उन्होंने बोला कि 40 साल तो मुझे यह समझाने में लग गया कि हम गुलाम है और जब इनसान को उसकी यथार्थ स्थिती बता दी जाए जब उसको जागरुक कर दिया जाए हम लोग जागरुक ही नहीं थे हम जागरुक नहीं थे हमारे को बताया गया कि हम गुलाम हैं हम गड़े में हैं और गड़े से हमारे को बहार निकलना है तब तक हम यही समझते थे कि गड़ा ही जीवन है जब तक इनसान को यह पता नहीं चलेगा कि वह यह उसके उपर भी कोई जिंदगी है हम आप गड़े में रह रहे हैं तब तक वो प्रयास नहीं करेगा और उसके बाद हमने प्रयास किया और हम निकल गए तो जागरुक करना इंसान को जागरुक करना और बताना कि आपको यह व्यवस्थान नहीं है उसके आज भी बहुत सारी चीजें ऐसी हैं शाहिन जी जो हमारे को नहीं मिली है जो हमारी मूलभूत अधिकार है और लेकिन जब हम जागरुक हो जाएंगे तब वो हमारे को मिल जाएगा वैसे तो अनेको हीरो है इन 200 सालों में जिनके नाम गिने जाते हैं शहीदों में उनकी जैनतिया मनाई जाती है आजादी के पलक्षम में उनने याद किया जाता है ले कि जतने भी लोगों को हम जो भी हमारे सतंतरता सेनानी हैं जो हमारे को दिखते हैं वो हाइलेट है बाकी युगदान बहुत लोगों का रहा है जो युद्व में नहीं भी गए उनका भी युगदान था जैसे उसका भी योगदान रहता है जो एक जो युद्ध में घोड़ा जाने वाला रहता है और उसकी जो नाल ठोकता है नाल अगर अच्छे से ठोका है तब वो घोड़ा अच्छे से दोड़ेगा और उसका भी उतना ही योगदान है होता है जितना गुरसवार का होता है उतना ही नाल ठोकने वाले का भी होता है तो ऐसे ही बहुत सारे ऐसे अंगिनत लोग हैं जिनोंने अपना अपना प्रयास किया और जो आज सुनाई नहीं देते हैं जैसे अरविंदु घोष हुए हमारी एक ठोकने तो वो इतने संस्टिर थे कि उनको उनको बहुत मारा अंगरेजोंने तो उन्होंने बोला कि ऐसे बा दिया और उसके बलबूते पर उन्होंने बहुत सारी चीजें ऐसी करवाई जिसका आजादी में बहुत बड़ा योगदान है और आपको जानके ये भी खुशी होगी कि 15 अगस्त उनके बड़े वाले दिन हमारे को आजादी मिली है अरविंदु खोष बहुत कम लोगों को बहुत कम लोगों को जानका रही है और ऐसे अंगिनत अंगिनत किस्ते हैं जो आजादी के लिए मिट गए मर गए और लेकिन आजादी मिली उनका धे ये था कि हमारा नाम हो या ना हो लेकिन आजादी मिलनी चाहिए ऐसे अंगिनत लोग है बिटिश रासन दो साल यहां रा है आप से अगर पूछया या आप अपनी क्या राय देते हैं संसार कि किसी को गुलाम बना सके हम गुलाम खुद बन्ते हैं contro ON जब हम खुद गुलाम बनने के लिए तयार रहते हैं तब धूसरे लोग हमारे को गुलाम बनाते हैं और वस समय जिस समय हमारे को गुलाम बनाया गया उस समय एक प्रतीशत लोग भी हमारे हिंदुस्तान में साक्षर नहीं थे और जब हम गुलामी हमने छुड़वाई तो उस समय हमारे देश में तीन प्रतीशत लोग ही पढ़े लिखे थे और तीस करुड जनता के उपर दस लाख सिर्फ अंग्रेजों ने पढ़े लिखे अंग्रेजों ने साशन किया और वो क्यों हटे क्योंकि उसके उपर च्छत्री च्छत्री इंदसेंस मैं आपको जन्म से नहीं बोल रहा हूं करमों से बोल रहा हूं च्छत्री वो होता है जिसकी समाज की सुख दुख को ही अपना मानता है तब ही क्रियेशन होता है क्रियेशन तब ही होगा जब आप किसी से प्यार करोगे आप खुद से प्यार किये या अपने परिवार से प्यार किये या अपने फिर समाज से प्यार करते हैं तब जाके creation होता है और तब जाके उनके ओपर वो हावी हुए और तब आजादी मिली main ये था कि जो सक्षर नहीं थे हम लोग अग्यानता अग्यानता नहीं अग्यानता भी उसको बोल सकते हैं लेकिन हम पढ़े लिखे नहीं थे आप अगर पढ़े लिखे हैं तो आपको कोई भी गुलाम नहीं बना सकता उस समय भी उस समय भी कुछ लोग गुलाम नहीं थे जो लोग पढ़े लिके थे वो लोग गुलाम नहीं थे और जो आज भी आप क्या बोलते हैं आज भी कुछ लोग गुलाम नहीं है बिल्कुल है क्योंकि उन्होंने अपनी गुलामी स्विकार की है वो क्यों की है क्योंकि वो उनके ओपर डिपेंड हो गए हम अगर किसी के ओपर डिपेंड हो जाते हैं माल लीजे कि एक एक बिचारी अबला नारी है छोटी लड़की है अगर वो उस अपने ससराल के ओपर डिपेंड हो जाती है तो क्या वो गुलाम नहीं होती है बिलकुल उसका शोशन भी होता है जो वो बोलते हैं वो होता है और इ एक ही पुरे संसार में एक ही जगह ऐसी है जहां आपकी पूरी मनो कामना पूर होती है। एक ही जगह ऐसी है जो आपकी सभी च्छाओं को पूरा करता है और वो है स्कूल। इसकूल अगर आप जाएंगे तब आप जो चाहेंगे वो होगा क्योंकि ग्यान वहाँ से वो मिलेगा और वो ग्यान आपको सब चीजें देगा कभी गुलाम नहीं बनने देगा गुलाम की गुलाम बनाने की किसी की अवकात नहीं है शाहिन जी हम खुद गुलाम बनते हैं और हम गुलाम तब बनते हैं जब हम अग्यानी रहते हैं जब हम साक्षर नहीं होते हैं पढ़े लिखे नहीं हैं तब पढ़े लिखे हो आप, कोई गुलाम नी बना सकता, आप इंडिपेंडन रहोगे। या क्या बदलाओ ज्यादा अपने को नजर आया जो हुआ है। अगर हम जो विपदा है, उसको उपर्चुनिटी के हिसाब से लें। और उपर्चुनिटी के हिसाब से तब लेते हैं जब हमारा जो सरकारे हैं वो एक सिस्टम से चलें। वो मतलब सभी के लिए हितकारी हो। उस सिस्टम से जब हम चलना चालू करते हैं और हम सुक्षमता की और जब जाना चालू करते हैं तब हम बहुत तेजी से रफ़तार पकड़ लेते हैं बदलाओ की और बदलाओ फिर बहुत अच्छे होते हैं। बदलाओ आज की डेट में जो भारत में हुआ है वो एक हमारे को बहुत देखने को मिलता है कि हम साक्षर हो रहे हैं। हम जैसी जैसी साक्षर हो रहे हैं अब कोई हमारे को गुलाम मना के दिखाए। अब कोई हमारे अब कोई बना सकता है किसी को गुलाम जो भी साक्षर हो चुका है नहीं बना सकता है। हम गुलाम बनेंगे ही नहीं, कभी नहीं बन सकते हैं गुलाम, तो अब सबसे बड़ा तो यही अंतरा है कि अब हम गुलाम नहीं बन सकते हैं मेरा भारत महान ये एक नारा है हर जगा चस्पा भी किया रहता है लोगों के मन की धारणा भी रहती है सर उठा के खुश होकर सब कहते भी है मेरा भारत महान इसको महसूस कैसे किया जा सकता है जबान से कह देने से ही मेरा भारत महान हम मान रहे है महेसूश कैसे कर सकते हैं actually में महारत महान है कि आप यह देखिए कि कई अकरानताओं ने भारी शक्तियों ने भारी लोगों ने इसके उपर आकरमाण किया लेकिन भारत ने उसे अपना दिया क्योंकि भारत की जो संसकृति है वो भरी हुई है वो अपनाने की है, वो सनातन संस्कृती से जुड़ा हुआ है, और मैं ये बोलते-बोलते, emotional हो गया हूँ, कि आज तक भारत ने, आज तक भारत ने कहीं भी आकरमण नहीं किया, हम सदियों से देखने, जब से भारत है हमारे, तब से खुद होके उसने आकरमण दूसरे देश में नहीं किया, हाँ अपनी रक्षा की है, जवाब दिया है, लेकिन खुद होके कभी नहीं किया, यह हमारे संस्कार है, यह हमारे भरे हुए संस्कार है, और यही भरे हुए संस्कार हमारे को बताते हैं कि आज भी पूरे वर्ल्ड में, पूरे वर्ल्ड में, आज, जब से जब से दूसरे-दूसरे महादवीपों में जो लोग रहते हैं, सबसे ज़्यादा वेजिटेरियन जो लोग हैं, वो यहाँ पाए जाते हैं। और हम विश्व गुरू इसी लिए, इस सबसे बड़ा कारण है कि हम विश्व गुरू की कगार पे खड़े हुए हैं। और हम विश्व गुरू बनने के लिए, मुआने पर खड़े हुए हैं और हम विश्व गुरू बन जाएंगे जिससे दुनिया का उध्धार होने वाला हैं। सिर्फHAN नहीं हिंदूस्तान का तो हो चुका है !! इसकी जो हमारे भारत में जो यह सब्सक्रार्इस है कि दुनिया में कहीं भी आपको ऐसे प्रगाढ डिलेशन्स नहीं दिखाई देंगे बाई बेहन के जो हैं माबाप के जो हैं पती पत्नी के जो हैं पती पत्नी ना चाहते हुए भी जिंदगी भर एक दूसरे के साथ गुजार देते हैं और एक दूसरे का सहयोग भी करते हैं समय समय बेहाने लिए इसे हम संसकारों की भाशाख है सकते हैं संसकारों की भाशाख इसलिए मेरा भारत महान है आजादी का पर्व मनाते हुए अभी देश पूरे खुशे में डूबा हुआ है कल शियात तर्वी वर्षगांट मनाएगा क्या आपको लगता है कि भगवान ना करे ऐसे स्थिती परिस्थिती बने कि इस पर दुबारा गुलामी का ठपा लगे मैं बताया ना आपको कि हम गुलाम बनते हैं खुद कोई हमारे को नहीं बना सकता है गुलाम और ये कंडिशन बहुत पीछे चूट चुकी है आज हम हमारा देश जो है वो लगबख 77-78 प्रतीशत लोग जो है इसमें साक्षर हो चुके हैं और अब जो जरुष्ट है अभी फिलाल जो जरुष्ट है वो महिलाओं का साक्षरता बहुत नीचे है और महिलाओं की साक्षरता को उपर लाने की जरुत है महिलाओं को अपनी बच्चियों को डिपेंडन्ट बनाने की जरुत है इंडिपेंडन्ट बनाने की जरुत है डिपेंडन्ट बनाने की जरुत नहीं है ये हम महिलाओं के लिए करें क्योंकि हमारी जो मातर शक्ती है वो लगबग पचास प्रतीशत है और पचास प्रतीशत में सिर्फ तीन प्रतीशत महिलाएं ही बाहर निकल के काम कर रही है 47 प्रतीशत हमारी एनरजी भारत में घर में है उनको बाहर निकलना उनको अपनी समरिद्धी में काम करवाना अपने देश की समरिद्धी में परिवार की समरिद्धी में काम करवाना ये बिलकुल होना चाहिए और उनका हक भी है उनकी जवाबदारी भी है और इसी में उनका जब हम अपनी जवाददारी समझेंगे जब हम हक समझेंगे तभी हम उनके लिए करेंगे और ये हमारे को एक पुरुष प्रधान अब देश हम लोग बोलते हैं तो पुरुष प्रधान देश प्रधान आप तभी बनते हैं जब आप हक नहीं जाताते हैं जब आप प्रजारी है कि हम उनको आगे बढ़ाएं और जब हमारी महिराएं भी और आगे बढ़ेंगी तो हम और सुद्री नमस्ता में पहुंच जाएंगे। खुलामी की तो सवारी पैदा नहीं होता है। ग्रेंडेशियन के दर्शकों को आजादी की बढ़ाई है। रिस्पॉंस्बिलिटी उठा सकें और रिस्पॉंस्बिलिटी का मतलब यह होता है कि हम देश के लिए हैं। हम परिवार के लिए हैं अपने। हम कभी-कभी ये सोच लेते हैं कि परिवार हमारे लिए हैं। हम परिवार के लिए हैं तो ये और वैसे ही हम देश के लिए हैं तो हम समाज के लिए हैं इसी शुबकामनाओं के साथ इसी भावनाओं के साथ आपको धेरो धेरो हर्दिक शुबकामनाओं इस स्वततरता दिवस की तो दर्शकुक आजादी के परव पर हमने खास आमांतित किया था केश चोहां सर को आजादी को लेकर उनोंने काफी सारी जानकारिया हमें दी और गुलाम हम क्यों थे किसले थे और हमको जो उससे निजात मिली हम आजाद हुए उसके विशाय को बिलेकर भी उनोंने हमसे काफ ये एपिसोड में हम फिर आपके सामने होंगे और कई साइब बातों के साथ तब तक के लिए नमश्राइब